हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यह एकन को सब्सक्राइब लुए, अपी तरिक्तों में एनी समझमयाई? कि मेरे दोस्ट को कभी स्क्रिप्ट के जरूत नहीं पड़ती ही सारी सर्थ है अब आप के सामने आरे हैं कार्थिक जिन्होंने चप्विस साल की उम्र में काफी बड़ा नाम कमाया है सो प्लीज वेलकम कार्थिक थेंक यू थेंक यू थेंक यू सो मँच बहुत सही काहन है मैंने चोटी सी उम्र में बहुत बड़ा नाम कमाया है छेकिन साथ साथ बहुत सारे पैसे भी कमाया है मांग मतले ना देखते हैं यह जीरो और वन मेरी जिन्दगी में जब से आया है आई में प्रोग्रामिंग कोड़ तब से भी अपने परिवार से तो दूर होई गया हूँ अपने आप से भी दूर हो गया हूँ टेक्नलोजी और इंटरनेट के एक अलग ही दुनिया है जिस तरीके से दुनिया को चलाने के लिए बहुत सारे नियम काइदे बने है वैसे टेक्नलोजी और इंटरनेट की दुनिया को चलाने के लिए भी बहुत सारे रूल सोने चाहिए आई नो इंप्रेसिव साउंड कर रहा हूं लेकिन जीवेन में सफल होने के लिए विफल होना बहुत ज़रूरी है और यही सब बाते करके मैं सफल बनाओ ऐसे बच्चों को मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगा कि पूरी शिदत से अपने पैशन को पूरा करो क्योंकि एक ना एक दिन तुम्हे काम्याबी अर्तिक काम्याब बिकेस्ट पैल थैंक यू, थैंक यू सोब गोलू गोलू क्या कर रहे हैं आपे, स्कूल नहीं जाना है तुम्हें अमा, मेरे पेट बहुत दर्द कर रहे हैं. तुम्हारा रोज-रोज का ड्राम है, श्कूल के नमपर पेट दर्द होता है. चलो, रेडियो होचाँ. गोलु का चैरा खराब हो गया? गोलु मोलु ड्योलु. प्रोज के निए, मेरा दिए पोहुत। पोड़ी बाम, मैरा ही गाजूच के देखिए अजानाशन हैं. ये सब क्या है? तुम्हारी बढ़ती जा रही है, और तुम्हारी शराबते भी. मैं आज ही तुम्हारी पैनेट से बात करूँए. चलो तुम प्रेस कर दो, चलो गुलू हमारे स्कूल का सबसे अच्छा बच्चा था पढ़ाई में बेहतरीन था लेकिन अब इसका पढ़ाई का स्तर दिन बा दिन गिरता जा रहा है यह देखे इसने क्या किया आपके घर में सब ठीक तो है ऐसे तो कोई बात नहीं, सब कुछ तो ठीक है ठीक है, फिर आप इसका ध्यान रखिए और पढ़ाई में ध्यान दे अंकित मैंने का ना तुझे, हो जाएगा काम अच्छा सुन, मैं एक क्लाइन के साथ बैठा हूँ, तुझे बात में बाता परते अब अरे सुन मेरी बास सुनो, मैं सॉरी सॉरी? सॉरी क्यों? मैं हूँ ही कौन तुमारी? अरे तुम ही तो मेरे दिन का सुकून है और आतों की नहीं थे शुट आप जाओ, जाके चिप को जैसे स्टेज प लड़कों से चिपक रहे थे मैं तुड़ना चिपक रहा था तुमने देखा ना कैसे जाके मेरे शिपक गई थी ओ मैडम, दस दिन बाद ना हमारी शादी है इस सुजा वा मूले के मंड़प में बैठोगी ना तो अच्छी नी दिखोगी I love you I love you too Angit, बस रेडी हो रहा हूं, पांच मिनट बने कल रहा हूं हाँ, बिल्कुल, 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 बिल्कुल यार, यह कोणा रहे है तुम यह पर रहे है तुरु कोछ ज़्यादा है शॉपिंग ने कर लिया शादी है मेरी, ऐसे कोई कमी नहीं छोड़ूँगी मैं वाँ यह वाला एक सेकंड़ रूख कार्थिक को पूछती हूं कहा है सही है, यार यार, डौर तो खुला हुआ खुला है? तो चलना अंदर, चलना आज़, आज़, आज़ कार्थिक दरवासा खोड़के पता नहीं कहा चला गया कार्थिक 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 राई दर्वाजा पहले कि खुला हुआ में दर्वाजा और बेडरूम के दर्वाजे को देखके तो नहीं अगता कोई फोर्स इंट्री हुए या राइट सार उसके कमरे से अंटी डिपरेसेंट्स और अजाटी पिल्स मिलें अगता बॉड़ी को सबसे पहले किसे न देखा था कार्तिकी मंगेतर महक ने अगले हाथ दोनों की शादी वोने वाली थी देखें हम समझ सकते हैं आपर क्या बीत रही है लेकिन हमें अपनी इंवेस्टिकेशन कर देखा कार्तिकी किसी की सब दुष्मन हो थी? मेरे पता सर, मैं दो दिन के लिए दुपई गई थी शादी की शॉपिंग करके लोटी तुझे सब देगा क्या उनको किसी के साथ कोई परसनल या प्रफेशनल प्रॉब्म थी? तो सर, हम लोग बहुत कुछ थे इन फैक, हमारी शादी होने वाली थी नेक्स्ट वीक अगर वो इतना खुछ थे तो एंजाइटी पिल्स और अंटीदेप्रसंट पिल्स क्यों खा रहे थे? वो तोड़ा टेंस्ट था सिरकार्तिक ने एक एप डवलप दिया था जिसके लॉंच के लिए उसने मार्केट से 5 करोर उठाए थे थे लॉंच में थोड़ा डिले हो रहा था जिसकी वज़ेसे से बहुत टेंशन थी सर पैसो का इंतिजाम हो जाएगा मैंने आपको काना मैं आपकी सारे पैसे लोटा दूँगा बस मुझे थोड़ासा वक तोर दे दीजी जैस सर आम रिक्रेस्टिंग यू थेंक थेंक यू सर क्या हो काड़ी? मुझे पैसो की बहुत ज़रत है तो इस आप के डिले होने के कारण ना मेरी जिंदेगी भी खत्रे में आजएगा मैंने तुम्हें कितनी बार बोला है जितनी भी पैसो की जरूरत है हम पापा से मांग लेते है पापा हमारी इतनी तो हेल्प करी देंगे मेरी खुशी के लिए और जब पैसे आजाएंगे तो हम उने लोटा देंगे तो मैं रच कर लोगा किस से लिया था ये लोग? नहीं परता इसके घर वाले का नहता है? इसके मांबी पापा शाथ तुन अगर में रहते है फॉरंसी टीम को बला और उसके घरवालों ख़पर करो जाए गोलु क्या है ये? सारे मैक्स गलत कर दिये तुमने इतने अच्छे तो थे बढ़ाई में क्या कर रहे हो? चोटा बच्चा है अभी वो इतने छोटे बच्चे को ऐसे डाटने से काम नहीं चलेगा अरे उससे प्यार से बात करो हो सकता इसको कोई स्कूल में परिशान करता हो है ना बिटा? स्कूल में कोई परिशान करता है क्या तुमें? अगली बार कोई कुछ कहे तो हमसे बताना चाचा है तुमारे हमसे अपने दिल की सारी बाते कर सकते हो अब हम यही रहने वाले हैं? चलो, गेम खेले. येले! बैया, लीचे, जल्दी खेलने आये ना, क्रिकेट! आरो, आरो! जल्दी, बहुँदे! बहुँदे, बहुँदे! जल्दी, बहुँदे! बहुँदे, जल्दी! रफ्कल! वे, शरम! शरम नी आत्ती तुझे, बच्चों के साथ बच्च जीसा हो गया तुभी. मैं दिनराथ एडिया घीत रहा हूँ, ये सोच करके, कि मैं सुबेदार रह गया, पर तुझे पढ़ लिखकर बड़ा आदमी अफिसेर बनाऊंगा, पर नहीं, तुझे ता हमारा गिर्भी करनी है. पापा! नकुल भाईया सारे दिन पढ़ाई करते रहते हैं, और वो थोड़ी दे दिचे खिलने हो गए, तो आप भरे महोले में सब के सामने हैं, उनके उपर चिल्ला है. बेटा, बाप हू तेरा, औरना मारूगा दुख खीच के. बच्पन से इतना मारा है आपने, और अब मुझे आपकी मारता कोई असर नहीं पड़ता. काटू! मेरा, मेरा. क्या कार्तिक की किसी के साथ दुश्मनी थी? पर तो उसकी किसी के साथ ओए दुश्मनी नहीं थी. लेकिन अपका नहीं पता. मतलब? मतलब, चार साल से कार्तिक हम सहला भी रह रहा थी. कार्तिक है धर की दूरी है, आप लोगों के भर से तकरीवां दो किलो मेटर के हो. तो भी आप लोगों से दूर है रहा थी? उसके आने गाते को ठीकाना ही नहीं थी. आदी आदी रात तक वो काम करते रहता था. उसे लगता था, हम उसके वचे से परेशान हो रहे हैं. इसलिए अरग हो गया. इतना अव्यास्त हो गया. इतने महिने तक अपने हमार से भी मिलने नहीं आया वो. लेकिन अगले हथे तो कार्तिक की शादी हो रही थी? सर, कार्तिक की पतने को हम लोग पसंग नहीं थे. हम तो अपने हाथ से एक खाना खाएंगे. यह भी ठीक है. यह किसने ओडर किया है? नहीं चाहिए भी है? यह मैंने ओडर किया है, बेबी. आप कभी तो फेवरेट है? तुम शराब पिती हो. हाथ तो क्या हो है? आजकल तो सभी पीते हैं. नहीं भीया, नहीं चाहिए. लेकर जाओ से. वाट इस नॉंसेंस पार्थिक? क्या था यह? अगर तुम्हें अपने माबाब के सामने सादू बनना है तो बनो. प्लीज डूंट चेंज मी. अगर तुम्हारे माबाब को इसने सफिस्टिकेटिग रेस्टान में खाने की आदत नहीं है तो मुझे पहले बताना चाहिए था. हाथ उसे कौन खाता है यार? तो इंबरसिंग. मेहक ने धिरे धिरे हमारे बेटे को हमसे दूर कर दिया. वैसा पुराने रिष्टे भूला दिता. वैसे ही कार्दिक ने भी हमें भूला दिया था. दुदो दुदो. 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 आपके आने के बाद बिल्कुर बदल गया है? हम बहुत खूशे, भाय साब. अच्छे, हम बाजर जा रहे, बहुत जल्द लोटाएंगे. यह अमारा सीक्रेट था. किसी को कुछ बताना मत. वरन्ना सब तुम्हें ही डाटेंगे. करतिक की पोस्तमॉरम रिपोर्ट. उसकी मौत दो पायर 12 से चार बजे की दीच हुई है. और ठीक साड़े चार बजे महें हमें इंफर्म किया. वैसे पोस्तमॉरम रिपोर्ट की हिसाब से कार्थिक ने सुिसाइड नहीं किया था. उसकी बॉड़ी पे चोटके निशान भी है. और कार्थिक की बॉल पे जो साइन था, वो क्राख वा? अभी तक तो नहीं. उसे अनरेटिंग से समझ में यह रहा है एक्जाक्ली क्या लिखी गए थी. और वैसे वो दिवार थोड़ी सी खुदी भी थी. इसके वज़े से एक्सपर्स को भी थोड़ा समय लग रहा है. और कुछ? सर, मैंने कार्थिक के कॉल रिकॉर्स चेक्किए. उसके काफी अलगल लगूसे बात्चीत होती थी. उनमेंसे एक है दिनेश सावन. ये, तुमारे कॉल लोकेशन डिटिक्स. तो कार्थिक की मौत वही थी. इसके मुताबिक तुम वही पर मौजुद है? जी नी, सर. मैं उसके घर पे नहीं, बल्को उसे घर के बाहर था. उस दिन अमारी बहुत इंपॉर्टिंग टी, सर. इसलिए मैंने उसे कई बर कॉल बेखिया था. इन फैक्ट, उसे लिए ने घर भी गया. लेकिन वहाँ जाने के बाद पता चला अब दूर लॉक थी. तो मुझे लगा शाद वो मिटिंग के लिए निकल चुका होगा. पिर मुझे लगा शाद वो डिरेक्ली क्लाइंट से मिलने चला गया होगा, सर. राजीव, सर, इस क्लाइंट की डीटेल्स है कल लोगा? इस. सर, करीब बारा बजे अंकित की बात हुए थी कार्तिक सर. उसके बाद भी कार्तिक के मोबाइल पे कुछ और भी मिस कॉल्स थे, जो शायद इसने नहीं उठाया होगा. तो सर, ऐसा भी तो हो सकता है कि जब अंकित उसके घर के बाहर गया हो, तब तक वो मर चुका हो? महकी स्टेटमेंट के मुताबेक, जब वो कार्तिके घर पे पहुँची थी, तो कार्तिके घर का दर्वाजा खुला दू. यार, डोर तो खुला हुआ है. और अंकित की कहने के मताबेक, जब वो आँपर पहुँचा था, तो दर्वाजा लॉक्ट था. दोनों में से कोई ना कोई तो जूट बूट रहा है. Samir, भाईनी, दोस्ते है तुमेरा. और आप मेरे लिए पापा से भी बढ़कर हो. मा के जाने के बाद, आप ही ने दो मेरा ख्याल रुखा है. कितना प्यार दिया है. थोड़ा, और प्यार दो ना. मतलब? मुझे गेम के लिए पार्टनर चाहिए. तो भी लेवल पार हो पाएगा. नहीं, नहीं, कोई गेम नहीं के लिए लिए. प्लीज, भाया, प्लीज. अच्छ, अच्छ, ठीक. कार्टिक ने सुिसाइट नहीं किया था, उसका मुडर हुआ है. मुडर? अच्छ, अच्छ, उसकी किसी के साथ दुष्मनी नहीं? सर, जिसके साथ उसकी दुष्मनी थी, जनी लगता कि वो उसका हून कर सकते हैं. क्या हुआ पैसो का? कितने दुनों से बोला हुआ है? एक हप्ते से लगातार फोन कर रहा हूं तुम्हें. आजकल तो अपने बाप का फोन नोठाना भी बंद कर दिया तुम्हें. पैसा नहीं है मेरे पास. अने काना, नहीं हुआ इंतिजाम? यह, यह याशी करने के लिए पैसा है तुम्हारे पास. लेकिन अपने बाप को देने के लिए नहीं है. हाँ, नहीं है मेरे पास मैसे. सिर्फ कार्दिक ने अपनी महनत और तिमाग से और जल्दी बहुत कुछ हासिल कर लिया था. वो राद दिन महनत करता था. कभी कभी तो उसके पास मेरे लिए भी टाइम नहीं होता था. लिकिन उसके पैरिंस उसे प्राउट करने की वजाए उसके पैसों के पीछे पड़े रहते थे. उसका डेबिट कार्ट, ट्रेडिट कार्ट सब युस करते थे. और जब कार्टिक नहीं इसा बंद करा दिया, तो उसके पापा उससे नाराज होगी. कार्टिक हत परेशान, हत दुखी रहने लगाता साँ. तो पेरेंस का तो कुछ औरी कहना आए कार्टिक के बार में? और मेहक का कुछ औरी कहना है. राजी, इश्रीकान के बार में पता थे. ता. उपा! क्या हुआ? क्या हुआ? तुम ठीक हो ना? मुरा सपना देखा होगा. कोई बात नहीं. ममा सोजाएगी तुमारे पास. आप क्यों परिशान होती हैं? मैं हूँ ना? मैं सोजाओंगा इस कम्रे में. सेफ, वेरी कार्थी के कुछ पड़ों से उसे बात ही. उन लोगों ने कार्थी को किसी से लड़ते हुए देखा था उसे. किस से? तुम्हारा बश चले तो अपने बाप को घर से धक्ये दे कर निकाल दो तुम. शादी कर रहे हो. जाइपूर में होगी देस्टिनेशन वेडी. राजा महारा जाओं के महल में. और अपने माबाप को दड़क का भिखारी बना दिया है तुम्ने. सर, कार्थिक ने लॉयर से भी मेरी बात हुए. कार्थिक ने अपने पिता के उबर पैसे गबन करने का केस भी किया था. सर, इन फाथिक ने अपनी इंश्यरेंस और अपनी सारी प्रॉपर्टी में अपने मा को नॉमनी बना था जो कि वो चेंज करना चाहता. सर एक और बात, शिकांद के बारे में कुछ और भी पता चला, कारतिक मेरा बेटा था, पैसों के लिए अच्छे बाप को बदलते वे देखा है मैंने, क्या ये सच नहीं है के कारतिक के पास प्रॉपटी और लाइफ इंशुरेंस, जिसकी नॉमनी उसकी माप है, जो के बदल क अपनी बीवी के नाम पर करना चाहिए, लेकिन शादी के एक हफ्ते पहले ये उसका मोडर है, और ये प्रॉपटी और लाइफ इंशुरेंस, अब आप और आपकी बीवी के नाम पर है ना, ये क्या पात कर रहे हैं सर, कारतिक मेरा बेटा था, अपना ये जुए की लद है अभी, है ना, पचास लाग को कर्जा आयाँ में, जान की दमकी यारी है आपको, जाम अपनी जान बचाने के लिए आपने अपने बेटी की जान ने लाइबा है, ये गांवर्टे है, जान क trifle को में तो रहा है, है हैसा कुछ नहीं किया है, ये है, कैया ये सच नहीं है, की जापते अकार्तिक की कंपणी के शेयर्स उचे दामा में किसी और को बीच नहीं है। सर, हमें क्या मालूम इस सब के बारे में। वो तो वो, अंकीत घर आया था, उसने कहा कि इस शेयर्स का आप क्या कोरोगी। तो अच्छा पैसे दे रहा था, हमेंने शेयर्स उसे देती। ठीके, आप जाए सूँ. अरे, यह वाला पेज उपन करना। भाईया, पेज लोड़ी नहीं हो रहा। ए, ट्राय कर। नतुल, उसमें क्या देख रहा है? तु फेल हो गया है तु फेल! मैं तो फिर भी सुबेदा था, तु तो प्यून मीनी बन पाएगा? अच्छा सध्या. मैटा! मैटा नकॉल! मैए! सर, यह सुनी ले, कार्थिक के असिस्टेंट, आपसक कुछ कहना चाहता है. बोलो! सर, वो कार्थिक सर का, उनके पार्टनर अंकित से बहुत बड़ा जगड़ा हुआता से. क्या कह रहे हो तुम? तुमाग तो ठीक है? इल्कुल ठीक है. यह पार्टनर्शिप मुझे खाप्म करनी है. वा! के टाइमिंग है? पार्टनर्शिप मुझे खाप्म करनी है. बहुत सरी टाइमिंग है तुमारी है. जब हमारी अप लॉंच हो रही है, कंपनी का एक्स्पेंशन हो रहा है. तब जा के तुम्हें सब को सुझ रहा है ना? इस कंपनी के लिए बहुत मैनत किये मैने. अबर तुम्हें मैनत किये ना? तो तिमाक मेरा लगा है. और ये मत भूलू, कि इस कंपनी पे मेरे भी पैसे लगे है. पैसे ने कुछ नहीं होता, अंकेत. एक कंपनी को स्टार्ट करने के लिए अच्छे आइडिया की जड़ोती है. जो मेरा था. और तुम्हारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे. लेकिन एक बात याद रखना, इस कंपनी की ब्रैंडिंग, इसका डिक्ता कॉम कभी चेंज नहीं होगा. वो पेले भी मेरा था और अगे भी मेरा था. सर कॉन से बिजनिस में पार्टनर की लडाई नहीं होती. मेरी भी होती. डेक्ता कॉम एक बहुत बढ़ा ब्रैंड है सर. मैं चिड़ा हुआ था. इस पार्टनर्शिप को हमेशा के लिए खत्म करना चाता था. लेकिन अगर पार्टनर्शिप खत्म होती, तो डेक्ता कॉम की ब्रेंदिंग बिच्चे जोयाती. इसलिए कार्थिक ने मुझे मना लिया था. कब तक मुप लागे रखेगा? देख, यह कंपनी ना, हम दोनों किये. देख, जल से जल इस कंपनी को कहा तक मचाता हो? बस थोड़ा सबगते थे. I'm sorry, यार. ना, sorry मुझे बॉलनी चाहिए. काफी बड़ी कंपनी है. कार्थिक ने काफी बड़ा लोन लिया था अप के लिए. यह आप अभी लॉंच होने वाला ना? जे, अंदर दिन बात. मतलब यह अब जब लॉंच होगा तब आपके कंपनी के शेर्स तो स्काइरोकेट हो जाएंगे? 50 गोना. तभी आपने जलबाजी में कार्थिक के शेर्स जो है उसके माबाब से खरीद लिये थे. वो सब बिजनेस डिसीजन था. कार्थिक एमाब आपको उसके बिजनेस के बारे में कुछ भी पता नहीं था. और मैं नहीं चाहता था कि कोई नो सिख्या मेरे कंपनी पर हग जाता है और मेरा पार्टनर बने. कि असका मतलब है होगा कि कार्थिक की मौत के बाद सबसे ज्यादा था आप इको हुआ है. क्योंकि जीते जी कार्थिक अपने शेयर्स आपको तो बेचता मैं. तो मरने के बाद यह पूरी कंपनी आपकी. आप पुलीस वाल हैं, इसका मत्तभ यह नहीं कि कोई भी कहा नहीं गए, मैंने अपना दोस्त कोया है, पहले असलिए कातिल को जाकर पकड़िए, मुझे नहीं, और जीतनी समझ मुझे है ना, कि बिना किसी थो सबूत के आप मेरा कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए पहले जाकर मैं सबूत होड़िये, इसके बाद मुझे फासी पिचड़ा दीजेगा कारतिक की ओफिस में जितने भी लोगयां उन्स सब पे नजार रुख, और इस अंकित के साथ-साथ, बाकी लोगों की भी कुर्ण दीन कर, सर्थ बिचारने किदी तकलीफ सही थी, ऐसे जिने से तो मरना ही भैतर है वेचार ने किदी तकलीफ सही थी? ऐसे जीने से तो मरना ही भेतर है. पुलिस को जाकर तू नहीं बताया ना? मेरी उकार्ची की लड़ाई के पारे में? नहीं सर, छूट मत बोर! जब हमारी लड़ाई हो रही थी, तो अफिस में सिर्फ और सिफ तू ही था! ठीक, अकर पुलिस हमें परेशान की ना, तो तू ही परेशान होगा! सर, फूफ, एक नहीं बात पता चलिया, मेहक के पास एक इंटरनाशनल सिम कार्ट था, जिसके बारे में उसना में कभी कुछ नहीं बताया है, सर, उस सिम कार्ट के मुताबिक, मेहक उस दिन कार्थी के घर पे चार बजे नहीं, डेर बजी ही पॉज गई लिए लिए, लिख सर, फिर बाद में बंद हो गया, फिर दो गंटे के बाद आपका डॉमेस्टिक नमबर एक्टिवेट हो, जिस नमबर से आपने हमें फोन किया था साड़े तीन बजे, इसका मतलग, डेर बजे जब आपका इंटरनाशनल सिम कार्ट था, आप अंकित के घर के पास ही थी, सर, मैं जदमे में थी, मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा था, एक घंटे तक मैं भाई मुथ बन कर बैठी रही, सर, मैं टर गई थी, इसलिए मैं वहां से निकल गई, और अपना फोन मैंने स्विच अफ कर गया, फिर एक घंटे के बाद मैं अपने दोस्त के साथ वहाँ क्या सच में इतीस ही बात है, भी जादा सवाल करके हम आपको परिशान नहीं करना जाए, ठीकिन हमने आपके कॉल रिकॉर्ट देखे हैं, आपकी अंकित से काफी घंटों तक बात हुआ करती थी, हमने आपसे इसलिए नहीं पूछा क्या आप यहीं कहेंगी कि आप यहीं कह कि कॉलेज के दिनों में आप और अंकित काफी गहरे दोस्तों करते हैं, इंपक्त आप इसकी गल्फरेंड रह चुकिया है सर्ण बॉइफरेंड गल्फरेंड थे, पर है नहीं, कार्ती और दुसरे को मैंने उसे मिलवाया था, लेकिन जब लुदुने दूसरे को डेट करना शुरू के सर्ण के बिच में कभी नहीं आए तो फिर आप दूनों होटल रूम में क्या कर रहा है? जाजीव, सर यहां, सर, अंकित ने मुझे मिलनी के लिए पुलाया था, फिर उसके बाद मुझे मुझे मुलेस्ट करने लगा, सर, मैंने उसे मुलेस्ट नहीं किया, वो जूट बोल रही, बलकि उसने सेड्यूस करने के कोशिश की थी, सर, मैं आपको प्रूब भी दे सकता हूं, आपने अज़े होटल में किया गुलाया है, हम तो बाहर भी मिल सत्ते हैं ना? बाहर वो बाद में नहीं नहीं पिला, जो यहां पर है, चले? हाथा, मैंने उसे सेड्यूस किया था, मैंने उसे किस भी किया था, सर, मेरी उकार्टिक की शादी होने वाली थी, पर वो मुझे चीट कर रहा था, वो किसी और लड़की के साथ था किस के साथ अफैर चल ला था? किसी रिया के साथ में, सर उसकी वज़े से हम दोनों के बीच पहुत जगड़े हुए, और उसी कुस्से की वज़े से, मैं अंकित के साथ हुटेल में गई कि इस रिया का एड्रेस है तुमाने पास? नहीं, सर्व राजीव, कार्ति की कॉल डीटेल से रिया का नमबर ने कलवा, उसका एड्रेस वी, सर्व हलो, सर आपने जो साइन हमें भेजी है, उसके बारे में कुछ पता चला है वही जो कार्ति की वॉल पे लिखावा था ठीक, वैसा ही निशान दस साल पहले एक केस में मिला था, लड़के का नाम नकुल था उस लड़के ने आत्मत्य की थी मैं उस निशान की फोटो आपको भेजता ठीक है भेज़े एक कला एक कला ये तो वही साही है ये लड़का सब जहाद तक मुझे यादे इसना तो सुिसाइड किया था दस साल पहले लगता है इसके माबाब से मिलना हो कहा लड़को आपके बेटे नकुल के बारे में कुछ पूश्टाश करें अब क्या बात करेंगे आप दस साल पहले नकुल के साथ साथ उसकी भी सारी बाते खत्म होगी जाजीव सर नकुल ने अपने सुसाइड नोट में एक साइन बनाया था कैसे पहचालता है नहीं साब पुलिस ने तो कहा था ऐसे ही कुछ लिख दिया होगा आपको छोटा बेटा कामपर है अब वो भी जिंदा नहीं है समीर नकुल से बहुत पहर करता था उसके जाने के बाद उसने भी पानी में डूपकर अपनी जान दे दी मेरे पास एक वीडियो भी आया था उसको सर अजीब बात है कार्तिक की वॉल और नकुल की नोट कॉपी पर सेम निशन कैसे हो सकता है तब तो किस रिया से मिलते हैं आप कार्तिक को कैसे जाने तुम्हें काम्याभी कार्तिक काम्याभ बिगेस पैन वह मेरी जिंदिगी थे मेरा सब कुछ थे हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे उनके साथ मेरी जिंदिगी के सारे रंग भी चले गए कब से जानते थे आप दोनों एक दूसरे को जननन से साफ साफ जाब दो साफ साफ ही तो कह रही हूं जैसे क्रिष्न की मीरा भाई थी जैसे मैं भी अपने कार्थिक का फैर अपने दिल में लेके नगरी-नगरी घुमोंगी सर, मुझे तो लड़की पागल लगती है पागल नहीं, पागल बनानी कोशनष कर रही है इसके बार में पता कर। यह सो हाई रिया, यह तुम क्या कर रही हो? कुछ भी नहीं मुझे नहीं बताता तुम्हारा बॉइफ्रेंड भी है है तो नहीं लेकिन मेरी ऐसी फोटोस देखेगा ना तो जरूर हो जाएगा तुम बिना कपरो के अपनी ऐसी फोटोस किसी को कैसे भीच सकती हो अरे यार प्यार इंसान से कुछ भी करा सकता है और प्यार के लिए अगर बदनाम भी हुए ना तो प्यार के दुनिया में नाम ही होगा तुम्हारे कॉल एकोशिन रिकॉर्ड के मुताविक जब कार्तिक का मुर्डर हुआ था तुम उसी एरिया में थी? तुम उसी एरिया में थी? देखने गई थी हमारने गई थी काफी ओपसेस्टी ना तुम कार्तिक के साथ जब तुम्हे यह पता चला के कार्तिक तुमसे नहीं बलके महक से शादी करने वाला ऐर भ्श्च तुम्हातायो फोतु अच्छी तरह से खातेर्दारी करो इसकी, जब तक यह सच न बले। सच में बता कैसा है? रुप लोग यह खाने तो दें, देखना, आसे मैं तुझे हरा ही दूँगी मैं तो कपका हार चुपा हूँ गुछ से? मैं ना, तुमसे बहुत प्यार करती हो, अगर तुम मुझे अपनी जान देने बोलोगे ना, मैं तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे दूँगी रिया, श्रीकांत, महक और अंकित इन चारों के पास कारतिक को मारने की बज़य भी थी और चारों के चारों उस जगहां पर मौजूद भी थे जहां कारतिक का मुडर हो और का शायद नकुल के साथ भी कोई कनेक्शन हुगा सब नकुल है नहीं, गोलु दीपक और रहूल के साथ दूँध ये लोग कोन सबी लोग अलग अलग पुलिस से उस मार्च से कनेक्टेड लोगे सर नगुल की तरह गुलू ने भी सूसाइज किया था उसके पोस्समॉटम से पता चलाए कुसका चाचा उसे रेप करता है और बाग की तो? सर दीपक ने अपने पिता को मार कर अपने पिता के खून से दिवार पे वो निशान बनाया था कहा है दीपक? सर दीपक चैसाल से गायव है कहा है किसी को कोई खबर नहीं सर राहुन ने भी खून करने से पहले खून से दिवार को निशान बनाया था अभी वो जेल में बंदे सर मुझे कुछ नहीं पता इतना बड़ा पाप कैसे हो गया मुझसे में तो प्यार करता था रेखा से मैं तुम्हारे लिपनी जान भी देदूंगी सच में दे सकती है जान मैं गेम खेल रह था जिसमें लास्ट इस्टेज पार करने के पहले अपने सबसे पयारी चीज को पुरबान करना पड़ता था मेरी सबसे प्यारी चीज तो रेखा थी इस साइन को पहचानते हो तो, बता सकते हुए क्या है यह उसी गेम का साइन है लास्ट सेज पार करने के पहले ऐसा मार्क बनाना पड़ता था और उसे फोटो क्लिक करके आगे शेयर परना पड़ता था कौन सी गेम? तो इसका यह मतलब हुआ के नकुल और गोलु ने इस गेम के चकर में सुसाइड किया और दीपक और राहूल दोनोंने मुड़र राजीव इस डेर डेविल गेम के बार में कता है और यह भी पता करो के कार्तिक के क्रेक्शन में कौन-कौन लोग थे जो यह गेम खेल रहा थे राइट सर्थ अब तो मुझे राहूल की बात सच लग रही है यह देखें यह मॉस कोड है यहां डॉलर साइन को एस से रिप्लेश किया गया है और परसेंटे साइन को दी से रिप्लेश किया गया है तो कर्तिक के मॉबाल में यह गेम था तो कहीं ऐसा तो नहीं के कर्तिक ने इस गीम की वज़ा से सचाइट गया है हो सकता है सर्, लेकिन कार्टिक के इलावा भी किसी और के मोबाल में ये गेम था किसके? यार तुम ऐसे क्यों चारी हो? अभी तो कार्टिका इन्विस्टिगेशन भी पूरा नहीं हुआ यार मैं कार्टिक के बिन यहा नहीं रह सकती मैं उसे बहुत मिस्स करती हूँ मैं तो भई जा रही है चलिए मैडम, हम आपको दुबाई सी भी अच्छी जगह लेकर चलते है बहुत हो चुका तुमारा ये गेम ये डेर डेविल कही ऐसा तो नहीं के तुम्हें डेर मिला था कार्टिक को मारने का उस डेड़ डेविल गेम से हाँ सिर्फ कैसी बात कर रहे है सराब क्या ये गेम तुमारे फोन में नहीं है वो गेम कार्टिक ने खुड डाउनलोड किया था वो भी जबरदस्तिक उसे पता था कि मुझे गेम खेलना पसंद नहीं है कार्टिक इसा क्यू कर रहे था सर चुकि वो गेम कार्टिक ने बनाया था वो उसका डेवलपर है जी सर कार्टिक ने इस गेम को बनाया था जी सबसे बड़ा है भाई, यह क्या इन विकार की गेम से बनाया फाल्टिक वेस्ट कर रहा है तो विकार की गेम से बेड़ा जीस दिनी गेम लौंच हो आना इस दिन सबसे बड़ा है टोका वो वर्चुल लाइफ में नहीं कि असल जिंदिगें भी सब लोग खिलेंगे तो प्राइज बनी भी होगी कम से कम एक करोट रुपया आई तो पावल हो गया गया तेरे पास वीनन को देने के लिए इतने सारे पैसे कहा से आएंगे पैसे एकसी को देने ही नहीं पड़िके पताए क्या क्योंकि इस गेम की फैलल स्टेस तक पहुंचने के लिए ना प्लेयर को या तो खुद की जान देनी होगी या किसी की जान देनी होगी या किसी की जान देनी होगी या तो कार्थिक ने सिष़ाइट किया, या फिर इस गेम के वजए से जिनलोगों की जान गई उन्ही भी लोगों में से किसी ने कार्थिक को मार के बदला लिया कार्थिके करेक्शन में जितने भी लोग इस केस से इनवोड하 जिन लोगों ने भी एस गेम को डाउनलोड किया है, जिनने भी नुखसान पहुच्छा यह गेम खिलते हो. उन सब का एक डेटा बना, उन सब सब पुष्टाच करें. आदा, मुझे कुछ मिला है, सर्, जिस अड्मिन नेम से नकुल गेम में लौगीन किया करता था, वो पिछले दस साल से बन्था. लेकिन अभी पिछले एक साल से कभी-कभी सेम एड्मिन नेम यानिके सेम प्रोफाइल से को यॉर लागिन कर रहा है आई-पी एड्रेस से पता करें कौन? समीर, नकुल का वो भाई जो दस साल पहली मर गया था शायद हम तुम तक कभी पहुच नहीं पते हैं लेकिन तुम से एक खल्ती हो गई तुम अपने पुराने एड्मिन नेम से अपनी गेम में लॉग इन करना शुरू कर दिया है समीर के नाम से वही समीर जो छह साल पहले मर चुका नाम और दूसरी गल्ती तुमने अपनी मौत तो सावित कर दी है एक नहीं आइडेंटिटी भी ले लेकिन अपने अतीज से नाता नहीं तोड़ गा है पापा से मिलने के लिए और देखने के लिए अपने पुराने घर की लोकेशन में बार बार जाते रहे तुम्हारे फोन की लोकेशन से हमें यह सब पता चला है पापा से कोई प्यार नहीं है साथ मैं तो बस दूर से देखने जाता था क्योंके नकुल भाया थे उनके बहुत केर करते थे साथ सर मेरे नकुल भाया बहुत अच्छे थे साथ बढ़ाई में भी बहुत तेज थे सर एंडिया में जाने वाले थे लेकिन मेरी गलती के वज़े से उन्होंने अपनी जान दे दी साथ और मैंने उन्हें उस गेम के बारे में बताया था सर अच्छा से ध्यान जिस दिन मैंने अपने भाही की लाश देखी नसर उसी दिन मैंने डिसाइड कर लिया ता कि जिसने भी एगेम बनाया मैं उसे जिनदा नहीं छोड़ा और उसके बाद मैंने अपनी मौत का प्लान बनाया पांच साल तक यहाँ आखे दख्के खाये मैंने लेकिन अपनी कम्पूटर की पढ़ाई कम्प्लेट की ता कि उस कार्तिक की कमपणी को मैं जॉइन कर सो मैंने उसकी कंपनी जॉइन की सर मैंने एक साल तक उसे अजिस किया सर बस एक सही मोगे की तलाश और जैसे सर मुझे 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 मिला मैंने यार यह कौन आगया तुम असर एक्चुली मिटिंग पर जाने से पहले मैं आपको एक प्रोजेक दिखा ना चाहता हूं सर एक नियार सुनिल मैं तो लेट हो रहा हूं मुझे जाना है सिर्फ पांच मिट लगेंगे सर प्लीज सर अब ठीक है आओ सुबब अमेजिंग या जूस्पी होगे जी सर यह एप रिगुलिशनेरी होगा लोगों की लाइफ बदल देगा जैसे आपके गेम डेर डेविल ने लोगों की लाइफ बदल दी सुआ तुम्हारे बाई के सल्खलत हुआ लेकिन तुमने भी जो किया और ठीक नहीं किया सुमझे समझ में नहीं आता है गेम के बिचे लोग इसकादर पागल कैसे हो सकते हैं राजीव हम सब अपनी लाइफ में किसी ना किसी वज़े सेपरेशन है और ये गेम केल कर हम इस रियल वोल्ड को एसकेप करना चाहते हैं लेकिन ये गेम कब हमारे दिलो दिमाग को भारी पढ़ जा हमें पता नहीं चालता है दर असल ये गेम जो है हमें एक एड्रिलिन बहुत रूपी